हेलो स्टूडेंट, हम लोग NEET कंबाइंड एग्जाम के लिए दो सीरीज कर रहे हैं। First series bio topic test series first series में करते हैं और सेकंड सीरीज जो कर रहे हैं वो bio model topic test paper कर रहे हैं। तो ये हम लोग बायो मॉडल टेस्ट पेपर कर रहे हैं जिसके थ्रू NEET कंबाइंड एग्जाम में fifty to sixteen question exact इसी मॉडल टेस्ट पेपर से आएँगे। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 165 देखते हैं। Cytokinin was discovered from. Cytokinin एक प्लांट हार्मोन है, ये डिस्कवर्ड कहाँ से किया जाता है? तो ये डिस्कवर्ड किया जाता है, फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, कैनरी ग्रास दिया गया है, कैनरी ग्रास से डिस्कवर किया जाता है। सेकंड ह्यूमन यूरिन से, सी एवीना से, और D option herring sperm of DNA. तो ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा, हेरिंग स्पर्म ऑफ डीएनए से ये डिस्कवर्ड किया जाता है। Next question number, A B A act as, ये कह रहा है A B A, A B A क्या है? ए बी ए ये एक प्लांट हार्मोन है, ये किसका एंटागोनिस्टिक होता है? एंटागोनिस्टिक और सिनर्जिस्टिक होते हैं। एंटागोनिस्टिक मतलब opposite, opposite O, O double P, O double P O S I T E, opposite काम करेगा। तो ए बी ए के एंटागोनिस्टिक कौन सा हार्मोन होता है? फर्स्ट ऑप्शन इथाइलिन दे रहा है, B option cytokinin, C gibberellic acid. Gibberellic acid जो होता है ये एंटागोनिस्टिक होता है किसके? ए बी ए के, एब्सिसिक एसिड्स के। तो सी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। Next question number, water is the medium through which gamete transfer. ये 167 question number very most important है। ये कह रहा है गैमीट ट्रांसफ़र में वाटर का, वाटर मीडियम किसमें किसमें इम्पॉर्टेंट होता है? तो वाटर जो होता है ये एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, ये एल्गी, ब्रायो, टेरिडो तीनों में वाटर मीडियम प्रोवाइड करवाता है गैमीट ट्रांसफ़र में। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? D option, all of these दिया गया, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which is incorrect, क्या पूछ रहा है इसमें? कह रहा है कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है। तो इनकरेक्ट का जहाँ दिया रहेगा एग्जाम में हम लोग वहाँ गोला बना लेंगे, भूले ना कि हम लोग इनकरेक्ट क्वेश्चन में पूछ रहा है कि करेक्ट पूछ रहा है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा है? First option mango tree है shorter life span than peepal tree, और ये क्या पूछ रहा है? इनकरेक्ट पूछ रहा है। तो कह रहा है मैंगो ट्री जो होता है वो शॉर्टर लाइफ स्पान, उसका लाइफ स्पान जो होता है कम होता है पीपल ट्री से। तो ये सही है, करेक्ट है, क्योंकि पीपल ट्री का लाइफ स्पान 200 से 300, 350 ईयर्स होती है। B option Panchanan Maheshwari was honoured with fellowship royal social society of London के, ये क्या थे? हॉनर्ड थे। तो बी ऑप्शन भी सही है। सी ऑप्शन कह रहा है approximate life span of butterfly is 1 से 2 मंथ, नहीं 1 से 2 मंथ नहीं होती है, 1 से 2 वीक होती है। ये मंथ दिया गया है, यहाँ पे डब्लू डबल ई के वीक देना चाहिए, तो ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा जो कि गलत दिया गया है। डी ऑप्शन भी देख लेते हैं, reproduction is a biological process, सही है, रिप्रोडक्शन बायोलॉजिकल प्रोसेस ही होता है, तो ये भी सही है। Next question number, Question number 169 very most important question कह रहा है taken the distance between two consecutive base pair as 0.34 nm में दिया गया है और ये मीटर में दिया गया है। मीटर में दिया, अगर नैनोमीटर कितना होता है, टेन के पावर माइनस नाइन होता है, मीटर में चेंज करोगे तो ये मीटर यहाँ लग जाएगा और यहाँ नैनोमीटर में दिया गया। तो if the length of DNA, अगर डबल हेलिक्स डीएनए का टिपिकल मैमेलियन सेल कैलकुलेटेड करना है तो कैसे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ये होता है, ये क्या करना होता है, इसमें टू, ये डिस्टेंस क्या होता है, base pair with distance between two consecutive base pair के बीच अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, six point six into ten के पावर नाइन को हम नाइन बेस पेयर को मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, इससे कर देंगे, ये जो दिया गया है zero point three four nanometre, ये किस बेस इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे मीटर में, तो ये क्या आ जाता है, टू पॉइंट टू मीटर आ जाता है, जो कि डीएनए क्या है, टिपिकल मैमेलियन सेल का डीएनए का ये लेंथ है, तो कितना आ जाएगा, टू पॉइंट टू मीटर, तो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question number, match the following column first और कॉलम सेकंड। कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड दिया गया है जिसको हम लोग को मैच करना है, तो, तो आरएनए पॉलीमरेज दिया गया first option, second option RNA polymerase second दिया गया और third option RNA polymerase third दिया गया है, जो कि हम लोग को मैच करना है। तो ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में जो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है ये आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट दिया गया है, तो आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट जो होता है वो बनाता है, ट्रांसक्राइब करता है किसको, वो R R N R N A को करता है ट्रांसक्राइब। Are R N A जो होता है इसका स्वेडबर्ग यूनिट जो होती है ये, ये आर आर एन ए किसको ट्रांसक्राइब करेगा, तो आर आर एन ए को करेगा, तो ये बी ऑप्शन। और इसके क्या होते हैं, इसके स्वेडबर्ग यूनिट तीन होते हैं, अट्ठाईस एस होता है, अट्ठारह एस होता है और फाइव पॉइंट एट एस होता है। ये किसका होता है, स्मॉलर आर आर एन ए के स्वेडबर्ग यूनिट होते हैं। और बी ऑप्शन में क्या कह रहा है, R N A polymerase second. R N A polymerase second जो होता है ये ट्रांसक्राइब करता है precursors of M R N A, जो एम आर एन ए का प्रीकार्सर्स होता है जिससे निकाला जाता है, तो ये कौन होता है, heteronuclear R N A, hetero heterogeneous nuclear R N A, जो H N R N A होता है, ये पॉलीमरेज सेकंड किसको ट्रांसक्राइब करता है, तो एच एन आर एन ए को ट्रांसक्राइब करता है। C option R N A polymerase third, R N A polymerase third किसको ट्रांसक्राइब करता है, तो इसमें एक ट्रिक है, हम जो जिस ट्रिक से क्वेश्चन हमेशा सही करते थे, तो इसमें हम लोग याद कर लेंगे तारा, तारा सन, तारा सन सर, ये ट्रिक है। तारा से मतलब T R N A, E S N से S N R N A और सर से S R R N A. S R में क्या लगाएंगे, एस आर एन ए में आगे फाइव लगा देंगे तो ये हो जाएगा सर। तो तारा से टी आर एन ए, तो टी आर एन ए और फिर पॉलीमरेज थर्ड, ये five S R N A को भी ये ट्रांसक्राइब करता है। तो ये ऑप्शन नंबर फर्स्ट का दूसरा जाएगा, बी का फाइव जाएगा और सी का फर्स्ट भी जाएगा और थर्ड भी जाएगा और फोर्थ भी जाएगा। S N R N A Tara, T R N A Tara sun, S N R N A sir, five S R N A. तो ये ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा। Next question number, some amino acid are coded by more than one codon, hence the code is, उसको क्या, उसको कौन सा कोड कहते हैं? कुछ अमीनो एसिड होते हैं जो कोड, कोड होते हैं मोर देन वन कोडान से। तो मोर देन वन कोडान से जो कोड होता है वो क्या, किस इफेक्ट को कम करता है, मिनिमाइज कर देता है, म्यूटेशन के इफेक्ट को मिनिमाइज कर देता है, मतलब मिनिमाइज कर देता है, कम कर देता है। तो इसीलिए एक कुछ अमीनो एसिड होते हैं जो कोडेड होते हैं मोर देन वन कोडान से, उसको कहते हैं डीजेनरेट कोडान। डीजेनरेट कोडान का मतलब तो हम ट्रिक से याद किए थे, डीजेनरेट का मतलब होता है नीच होता है, नीच मतलब हीन पुरुष हम लोग कह सकते हैं। हीन पुरुष क्या होता है, जिस पे चाहेगा उस पे मुंह मार सकता है। तो हम लोग डीजेनरेट कोडान होता है some amino acid codon by more than one codon. तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, DNA, DNA fingerprinting is based on. DNA fingerprinting जो है वो किस पे बेस्ड है? तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग जो थी वो सैटेलाइट डीएनए उसमें यूज होता है। सैटेलाइट डीएनए क्या है? ये सैटेलाइट डीएनए जो है मिनी सैटेलाइट होती है, डीएनए का टुकड़ा होता है, मिनी सैटेलाइट होती है, माइक्रो सैटेलाइट होती है। तो ये फिंगर डीएनए फिंगरप्रिंट बेस्ड होता है एक्सॉन्स पे, सैटेलाइट डीएनए पे, एच एन आर एन ए पे, बोथ ए एंड सी नहीं तो बी ऑप्शन सैटेलाइट डीएनए पे ये बेस्ड होता है। Next question number, an autonomously replicate replicating circular extra chromosomal DNA that remains free is. अगर ये ऑटोनोमस अपने आप खुद रिप्लिकेट करे सर्कुलर एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए तो ये क्या होगा, ये प्लाज्मिड है। ये प्लाज्मिड क्या है, प्लाज्मिड एक वेक्टर है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ये इसका डिफिनीशन ही है प्लाज्मिड का। Next question number, thermostable DNA polymerase is isolated from. जो डीएनए पॉलीमरेज होते हैं जो अधिक टेम्परेचर पर स्टेबल होते हैं उसको कहाँ से अलग किया जाता है? तो एक पीसीआर टेक्निक होती है। पीसीआर टेक्निक में हम लोग क्या करते हैं, पीसीआर टेक्निक में जीन ऑफ इंटरेस्ट मतलब desirable dean, desirable DNA D E S I R A B L E, desirable DNA. Desirable DNA को मतलब लाभकारी जीन को जिससे हम यूज, यूज करते हैं, कहाँ से पीसीआर में यूज करते हैं। तो ये इसमें एम्पलीफिकेशन ऑफ डीएनए होता है, किसमें, पीसीआर टेक्निक में। तो पीसीआर टेक्निक में थर्मोस्टेबल डीएनए पॉलीमरेज जो अलग किया जाता है, फर्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं Agrobacterium tumefaciens, second option Thermus aquaticus एक बैक्टीरिया होती है इसको यूज करके, बेसिलस थुरिंजिएंसिस यूज करके या ई कोलाई यूज करके। तो इसमें बी ऑप्शन देखेंगे, इसमें थर्मस एक्वेटिकस एक बैक्टीरिया यूज किया जाता है। ये बैक्टीरिया क्यों यूज करते हैं, बैक्टीरिया इसलिए यूज करते हैं कि ये अधिक टेम्परेचर पे स्टेबल होती है। इसके जो एंजाइम होते हैं इस बैक्टीरिया के हाई टेम्परेचर पे नष्ट नहीं होते हैं इस बैक्टीरिया के। तो इसमें पीसीआर में तीन, तीन स्टेज चलती है, तीन स्टेप डीनेचुरेशन, एनलिंग और एक्सटेंशन चलती है। तो इसमें थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया यूज करते हैं, तो बी ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। Next question number, attachment of alien DNA fragment to the host chromosomal DNA become possible due to, किसके कारण ये पॉसिबल होता है। तो अगर कहीं भी अटैचमेंट का आ गया, इसमें बायोलॉजी में अटैचमेंट किस एंजाइम से करते हैं, तो वो लाइगेज एंजाइम होती है। कौन सी, लाइगेज, डीएनए लाइगेज। तो फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, डीएनए पॉलीमरेज दिया गया, सेकंड ऑप्शन डीएनए लाइगेज दिया गया है, जो कि बी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। सी ऑप्शन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम दिया गया है और D option all of these दिया गया है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question number, the most common use matrix in gel electrophoresis. एक जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है, इस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस टॉपिक से जो NCERT second page number 198, 198 page number second NCERT second पे ये दिया गया जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इस टॉपिक से क्वेश्चन NEET एग्जाम में हमेशा हर बार पूछे जाते हैं। तो इसमें कह रहा है the most common use matrix, एक मैट्रिक्स यूज की जाती है जो मीडियम बनाई जाती है इन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में टेक्निक में, वो, वो मोस्ट कॉमन यूज मैट्रिक्स क्या है। तो एक यूज की जाती है किस, एक मैट्रिक्स यूज की जाती है जिसका नाम एग्रोज जेल यूज की जाती है। एग्रोज जेल क्यों यूज का, क्यों यूज की जाती है एग्रोज जेल? एग्रोज जेल इसलिए, इसलिए यूज की जाती है क्योंकि इसमें, अ, माइग्रेशन होता है, जैसे अनडाइजेस्टेड डीएनए जो होता है और डाइजेस्टेड डीएनए जो होता है ये इस मतलब उसके साइज के बेस पे होता है, तो वो मूव करता है। तो इसीलिए कौन सा जेल यूज करते हैं, तो एग्रोज जेल यूज करते हैं। तो सी ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। Next question number, genetic modified plant have been useful in many ways. Genetic modified plant जो होते हैं यूज किए जाते हैं बहुत अधिक। Which among the following does not represent the advantage of genetic modified organism. Genetic modified organism में इसमें कौन सा रिप्रेजेंट नहीं करता, इसमें एडवांटेज नहीं है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे, made crop tolerant to abiotic stress.